दोस्तों स्वागत है आप सबका India number fantasy cricket Guru YouTube channel पर। गाइस आज बिग बैश लीग का तेरहवां T twenty match Melbourne Stars और सिडनी सिक्सर के बीच में खेला जाएगा। तो यहां पर इस वीडियो में बात करूंगा इस मैच के बारे में कि जब दोनों ही टीमें इस मैच को खेलने के लिए मैदान में होंगी तो कौन सी टीम इस मैच को जीतने वाली है और साथ ही साथ हमारी फैंटेसी की टीम में आज किस किस प्लेयर को होना चाहिए जिससे कि एक बार फिर से हम रोजाना की तरह इस मैच में भी अच्छी टीम बना करके वन साइड विन कर सकें। जो लोग रेगुलर रोजाना वीडियो देख रहे हैं या जिन लोगों ने टेलीग्राम पर फॉलो किया हुआ है उनको पता है अब तक बिग बैश लीग के जितने भी मैच खेले गए हैं लगभग हर एक मैच में हमने क्लीन स्वीप किया है। अगर कल की बात करें तो कल अगर आपने मेरा वीडियो देखा होगा या आप टेलीग्राम पर होंगे तो जितनी भी लीग हमने कल के मैच में ज्वाइन करी थी लगभग सारी की सारी विन की है। ना सिर्फ बिग बैश लीग की, लंका प्रीमियर लीग की जितनी लीग हमने ज्वाइन करी थी सारी की सारी विन की, और उसके साथ साथ पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज का जो मैच था उसमें भी जितनी भी लीग ज्वाइन करी सारी की सारी विन की। अब भाई अगर आपको प्रूफ चाहिए तो टेलीग्राम पर मैं आपको प्रूफ देता हूं। जिस भाई ने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया हुआ है, अगर आप हमारी तरह रोजाना विन करना चाहते हो, जिस तरीके से हम रोजाना लाखों रुपए का प्रॉफिट कमा रहे हैं, तो उसके लिए आपको एक छोटा सा काम करना होगा। देखिए सबसे पहले तो आप इस वीडियो को पूरा देख लीजिए। इस वीडियो में एक एक चीज मैं आपको क्लियरली बता दूंगा कि कौन सी टीम मैच जीतेगी, कौन कौन से प्लेयर रन बनाएंगे, कौन कौन से बॉलर्स विकेट निकालेंगे, कौन कौन से प्लेयर हैं जो हमारी फैंटेसी की टीम में होने चाहिए। ठीक है, अब इतना सब कुछ अगर आपको पता चल जाएगा तो फिर आप बताइए आपको कौन हरा सकता है। अब ये सब आपको तब पता चलेगा जब आप ये वीडियो शुरू से लेके आखिर तक ध्यान लगा के देखेंगे। लगभग 18-20 मिनट का वीडियो, और मेरे हिसाब से पैसा कमाने के लिए आप 18-20 मिनट तो दे ही सकते हैं। ठीक है, जो लोग रोजाना पूरा वीडियो देख रहे हैं वो ढेर सारा पैसा कमा रहे हैं, तो उम्मीद है आप भी पैसा कमाने के लिए आए तो आप भी पूरा वीडियो देखेंगे। ठीक है, और गाइस अगर आप रोजाना मेरे ऐसे ही वीडियो देख करके रोजाना पैसा कमाना चाहते हो तो नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है, जल्दी से दबा दीजिए, एकदम फ्री है, आपको कोई भी पैसा नहीं लगता, जस्ट आपने सब्सक्राइब का बटन क्लिक करना होता है। उम्मीद करता हूं कर दिया होगा, नहीं किया तो कर दो। और मुझे थोड़ा सा प्यार देने के लिए, ताकि मैं आपको ऐसे ही रोजाना विन करवाते रहूं, नीचे जो लाइक का बटन है प्लीज यार दबा दीजिए, क्योंकि आपका एक भी पैसा खर्चा नहीं होगा लाइक करने में और ना ही आपका एक भी सेकंड खर्च होगा। जस्ट आपने वीडियो देखते देखते लाइक का बटन दबाना। उम्मीद करता हूं लाइक कर दिया होगा, नहीं किया तो कर दो। ठीक है, तो गाइस बात करेंगे इस मैच के बारे में, लेकिन आपको पता है अभी टॉस नहीं हुआ है, अभी प्लेइंग इलेवन नहीं आई है, अभी ये भी नहीं पता है कि कौन सी वाली पिच पे मैच होगा। ये सारी चीजें टॉस के टाइम पे पता चलेंगी। और आपको पता है कि फाइनल जो टीम बनती है वो टॉस के टाइम पर ही बनती है। तो हमारी जो टीम है, जिस टीम के साथ हम खेल रहे हैं, जिस टीम के साथ हम रोजाना विन कर रहे हैं, अगर आपको वो टीम चाहिए और अगर आपको ढेर सारा पैसा जीतना है तो आप इस वीडियो को पूरा देखने के बाद, याद रखना इस बात को, आप इस वीडियो को पूरा देखने के बाद वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना, वहां पर मैंने fantasy cricket Guru Telegram channel Fantasy cricket Guru blue tick verified channel है, छह लाख ग्यारह हजार लोगों ने लगभग पहले ज्वाइन कर रखा है। इतने सारे लोग रोजाना विन कर रहे हैं। तो आप भी इस वीडियो को देखने के बाद डिस्क्रिप्शन में जाना और लिंक से जाकर Telegram Channel ज्वाइन कर लेना, ठीक है। अगर बाई चांस लिंक से ज्वाइन ना हो तो आप एक काम करना, आप Fantasy Cricket Guru जो इस चैनल का नाम है वही सर्च करना Telegram पर, ब्लू टिक वाला आपको चैनल मिलेगा, वो जाकर के ज्वाइन कर लेना, ठीक है। टॉस के टाइम पर मैं आपको वहां पर टीम दे दूंगा। अब गाइस बात करें आज के मैच के बारे में। आपको याद होगा जब बिग बैश लीग की स्टार्ट हुआ था तो इन्हीं दोनों ही टीम्स के बीच में पहला मैच खेला गया था और उस मैच में भाई सिडनी सिक्सर ने इतनी बुरी तरीके से पीटा था मेलबोर्न की स्टार की टीम को, डेढ़ सौ रन से हराया था। बट आज कौन सी टीम जीतेगी ये मैं आपको वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। अगर बात करें इस मैच की तो एक बज के पैंतालीस मिनट पे शाम को मैच स्टार्ट होगा दोपहर को, ठीक है। एक बज के पंद्रह मिनट पे टॉस होगा, तो टॉस होते ही मैं आपको Telegram पर टीम दे दूंगा। अब गाइस जैसे मैं आपको रोजाना बोल रहा हूं, आज फिर से बोल रहा हूं, जिन लोगों ने अभी तक माई इलेवन सर्कल ऐप को साइन अप नहीं किया है, किस चीज का इंतजार कर रहे हो? एक करोड़ रुपए दे रहा माई इलेवन सर्कल आपको, अगर आप फर्स्ट रैंक पे आते हो, वो भी लीडर बोर्ड में, जिसकी कोई एंट्री फीस नहीं होती है, फ्री का लीडर बोर्ड होता है। आप उसमें अगर एक रैंक पे आ गए, एक करोड़ रुपए, हो सकता है आप बिग बैश लीग में करोड़पति बन जाओ, ठीक है। तो जिस भाई ने माई इलेवन सर्कल ऐप को साइन अप नहीं किया है, आप इस वीडियो को देखने के बाद comment सेक्शन या डिस्क्रिप्शन में जाना, मैंने माई इलेवन सर्कल ऐप का लिंक दिया हुआ है। अब अगर आप मेरे लिंक से साइन अप करते हो तो आपको बेनिफिट कितने हैं? आपको साइन अप करने पर पंद्रह सौ का फ्री बोनस, मतलब सिर्फ साइन अप करने पे आपको पंद्रह सौ रुपये मिल जाएंगे। और आप पहला डिपॉजिट जो भी करोगे उसका ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश आपको मिलेगा। मान लीजिए आपने हजार डिपॉजिट किया तो आपको बारह सौ रुपये मिल जाएंगे, दो सौ रुपये फ्री में। और क्या चाहिए? और आप यहाँ पर अजिंक्य रहाणे, वीवीएस लक्ष्मण, सौरव गांगुली, राशिद खान जैसे प्लेयर्स के साथ खेल सकते हो, जो कि आप Dream11 पे कभी भी नहीं खेल सकते। तो इतना सारा अच्छा एक्सपीरियंस आपको वहां पर मिलेगा और साथ ही साथ एक करोड़ रुपए तो है ही लीडर बोर्ड में। तो जिस भाई ने अभी तक साइन अप नहीं किया, प्लीज यार जाना, साइन अप कर लेना। आपका क्या है, कुछ भी खर्चा नहीं हो रहा, उल्टा आपको पैसे मिल रहे हैं साइन अप करने के, ठीक है। तो गाइस बात कर लेते हैं मैच के बारे में। मेलबोर्न में मैच खेला जाएगा। पिछला जो दोनों ही टीम्स के बीच मैच खेला गया था वो सिडनी में खेला गया था, सिडनी ने जीता था। आज मेलबोर्न में खेला जाएगा, मेलबोर्न में कौन जीतेगा? तो मेलबोर्न की अगर हम बात करें तो बैटिंग फ्रेंडली विकेट है, यहाँ पर लगभग 170 180 के आसपास टोटल बनना चाहिए, उसी के अकॉर्डिंग आपने टीम बनानी है। अब जो विकेट है वो मैक्सिमम पेसर्स को मिलेंगे, हालांकि दोनों टीम्स के पास अच्छे स्पिनर्स हैं, ठीक है। एक तरफ स्टीव ओकीफ है, एक तरफ एडम जंपा है, कैस अहमद है, लेकिन फिर भी ज्यादा विकेट पेसर्स को मिलेंगे। थोड़ी सी बारिश के चांसेस भी यहाँ पर है, 24% बारिश के चांसेस हैं, मतलब बारिश हो सकती है लेकिन मैच पे उतना ज्यादा असर नहीं करेगी। अब गाइस बात करें पिछले चार मैचेस की जो यहाँ पर खेले गए, यहां से आपके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक एक चीज आप ध्यान से सुनना, आपकी एक अच्छी टीम बन जाएगी। देखिए पिछले जो चार मैचेस इस ग्राउंड पर खेले गए हैं, यहां से आपको अंदाजा हो जाएगा कितना स्कोर बनेगा।
चौथे मैच में 188 बना और इस मैच को होबार्ट की टीम ने सात रन से जीता। उसके पहले, उसके बाद फिर 150 बना और इस मैच को फिर से पहले बैटिंग वाली टीम ने 11 रन से जीता। उसके बाद फिर 177 बना और इस मैच को चेस करने वाली टीम ने पांच विकेट से विन कर लिया। और उसके बाद फिर देखिए यहाँ पर एक सौ पैंसठ बना और इस मैच को फिर से पहले बैटिंग वाली टीम ने चार रन से जीत लिया। मतलब आप देख सकते हो अच्छा खासा स्कोर बन रहा है यहाँ पर, अच्छा खासा 150 से नीचे तो एक बार भी नहीं बना है। अब गाइस आगे यहाँ पर आप देखोगे जो पिछले चार मैचों में विकेट गिरे हैं उसमें 36 विकेट पेसर्स को मिले और सिर्फ 11 विकेट स्पिनर्स को मिले हैं। इस चीज को आप देख लीजिएगा कितने विकेट आज स्पिनर्स को मिल सकते हैं इसके अकॉर्डिंग, ठीक है, उसी के अकॉर्डिंग आप टीम बनाइएगा। अब हेड टू हेड की बात करें तो मेलबोर्न की टीम ने सात मैच जीते हैं और सिडनी की टीम ने दस मैच जीते हैं, लेकिन आज का मैच मेरे हिसाब से कुछ अलग रिजल्ट होगा, ठीक है। तो पिछले चार मैच अगर हम देखें हेड टू हेड, सिडनी ने जीता, सिडनी ने जीता, सिडनी ने जीता, सिडनी ने जीता, सारे के सारे मैच सिडनी जीतते आ रही है, ठीक है। तो यहां से आपको थोड़ा सा अंदाजा हो गया होगा कि आज कौन जीतेगा, ठीक है। लेकिन मेरे हिसाब से ये रिजल्ट थोड़ा अलग होने वाला है। अब गाइस बात करें यहां पर हम प्लेयर्स के बारे में, ये चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट है अगर आप फैंटेसी खेलते हो तो। देखिए यहां पर आप देखेंगे कौन कौन से प्लेयर हैं जो कंसिस्टेंटली परफॉर्म कर रहे हैं। अगर हम सिडनी की तरफ से बात करें तो सिडनी की तरफ से आप देखेंगे यहाँ पर जेम्स विंस चौवालीस रन, जेम्स विंस छियालीस रन, ठीक है। पिछले दो मैचों में जेम्स विंस ने अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया, लेकिन इनसे ज्यादा, इनसे रेगुलर जो परफॉर्म कर रहे हैं वो है आपके फिलिप। फिलिप तिरासी यहाँ पर बना रहे हैं, फिलिप बाईस यहाँ पर बना रहे हैं, फिलिप बावन यहाँ पर बना रहे हैं। मतलब फिलिप से उम्मीद है कि शायद आज फिर से वो एक ठीक ठाक स्कोर कर सकते हैं। हालांकि जो पिछला मैच रहा था उसमें भी तिरासी उन्होंने बनाए थे जो इसी सीजन का है। उसके बाद हेनरी केज छिहत्तर यहाँ पर बना रहे हैं, अड़तीस यहाँ पर बना रहे हैं, तो हेनरी केज भी ठीक ठाक फॉर्म में होते हैं। और मेरे हिसाब से सिडनी की तरफ से यही तीन प्लेयर हैं जिनसे आप खासी उम्मीद कर सकते हो इस मैच में भी। अब बॉलिंग में स्टीव ओकीफे लगातार विकेट निकालते हैं भाई इस टीम के अगेंस्ट। पिछले मैच में चार विकेट निकाले, ठीक है, यहाँ पर आपको दिख नहीं रहे, यहाँ पर आप देखेंगे दो विकेट निकाले, यहाँ पर फिर से दो विकेट निकाले। अब उसके बाद आप देखेंगे एबॉट, एबॉट भी ठीक ठाक बॉलिंग कराते हैं, यहाँ पर तीन विकेट निकाल रहे हैं एबॉट, यहाँ पर दो विकेट निकाल रहे हैं, ठीक है, इस मैच में आपको नहीं दिख रहे हैं। अब गाइस उसके अलावा हम बात करें मेलबोर्न स्टार्स की टीम, तो मेलबोर्न स्टार्स के लिए मैं आपको बता देता हूं आपके जो मैक्सवेल हैं वो रेगुलर परफॉर्म कर रहे हैं। यहाँ पर एक विकेट लिया मैक्सवेल ने, यहाँ पर आपने देख सकते हो छियासठ बनाए, यहाँ पर इकहत्तर रन प्लस एक विकेट और यहाँ पर दो विकेट, मतलब हर मैच में मैक्सवेल परफॉर्म करते हैं सिडनी के अगेंस्ट। तो इस बात को देखते हुए आप थोड़ा सा अंदाजा लगा सकते हो कि आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए कौन सी चॉइस अच्छी होंगी, फिलिप या मैक्सवेल या आपके लिए आपके हेनरी केज या आपके लिए आपके स्टोइनिस या आपके लिए आपके रसल, बहुत सारे प्लेयर हैं, ठीक है। अब स्टोइनिस यहाँ पर आपको नहीं दिख रहे, स्टोइनिस ने रिसेंट में कोई अच्छा परफॉर्म नहीं किया है सिडनी के अगेंस्ट, ये बात मैं आपको बता देता हूँ। अब उसके बाद अगर हम बॉलिंग की बात करें तो बॉलिंग में आपको एडम जंपा रेगुलर परफॉर्म करते हुए दिखेंगे, जंपा यहाँ पर दो, जंपा यहाँ पर दो, ठीक है। और हालांकि इन दो मैचों में जंपा को विकेट नहीं मिला है, ठीक है, लेकिन उसके पहले रेगुलर परफॉर्म कर रहे थे। तो इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पर आपके कल्टर नाइल है, हालांकि कल्टर नाइल खेल नहीं रहे, लेकिन मैं चाहूंगा कि कल्टर नाइल इस मैच में खेलें, चाहे कैस अहमद को ड्रॉप करें, कल्टर नाइल को लेके आए, कल्टर नाइल एक विकेट, कल्टर नाइल दो विकेट, और उसके पहले भी कल्टर नाइल ने अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया है। तो ये कुछ प्लेयर हैं जो रेगुलर परफॉर्म करते हैं। अब इतने सारे प्लेयर का मैंने एक ही बार में बता दिया तो शायद आपके माइंड से बहुत सारे प्लेयर निकल गए होंगे। तो आप पूरा वीडियो देखेंगे, आहिस्ता आहिस्ता आपको रिपीट हो जाएगा और आपको समझ में आ जाएगा कौन कौन से प्लेयर आज परफॉर्म करने वाले हैं। अब गाइस देखो, हर चीज में आपको सिडनी सिक्सर फेवरेट दिख रहा है। इस सीजन में सिडनी सिक्सर जीता, इससे पहले लगातार सिडनी सिक्सर जीत रहा है, लेकिन आज मुझे थोड़ा अलग लगता है। हालांकि आपको पता है कि जो पिछले बारह मैच खेले गए हैं, बारह में से ग्यारह बार उन टीमों ने जीता है जिनका मैंने आपको बोला है। आज फिर से रिस्क ले रहा हूं, सभी लोग सिडनी के साथ जाएंगे, मैं बोल रहा हूं आज मेलबोर्न स्टार्स इस मैच को जीतने वाला है और मैं इसी के अकॉर्डिंग टीम बनाऊंगा, ठीक है। अब गाइस आगे हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आपसे फ्री गिव क्वेश्चन के बारे में। आपको बताया मैं आपसे वीडियो में सिंपल सिंपल दो क्वेश्चन रोजाना पूछता हूं। मतलब एक तो वीडियो देख करके आपको टीम बनाने में हेल्प हो रही है, दूसरा आप वीडियो देख करके फ्री का पैसा भी जीत सकते हो। तो मैं आपसे सिंपल सिंपल दो क्वेश्चन पूछ रहा हूं, अगर आप दोनों क्वेश्चन का सही सही आंसर कर देते हो तो आपको फ्री में दस हजार रुपये मिल जाएंगे। पहला क्वेश्चन क्या है कि आज मार्कस स्टोइनिस कितने रन बनाने वाले हैं और उनको आउट कौन करेगा, ये सिंपल आपने बताना है, लेकिन कितने रन बनाएंगे ये एग्जैक्ट नंबर आपने बताना है। अभी आंसर मत करिएगा, पहले दूसरा क्वेश्चन सुनिएगा। दोनों क्वेश्चन सुनने के बाद आपने comment सेक्शन में जाना है, comment सेक्शन में ये हैशटैग यूज करते हुए आपने दोनों क्वेश्चंस के आंसर करने हैं। उसके लिए दो छोटी छोटी कंडीशंस हैं। एक तो आपने वीडियो को लाइक करना है और इस वीडियो को कहीं पर भी आपने एक बार शेयर करना है, कहीं पर भी आप शेयर कर सकते हो। जब आप विनर बनोगे मैं आपसे प्रूफ मांगूंगा कि आपने कहां पे शेयर किया था। अगर आप प्रूफ नहीं दे पाए तो आपको एक भी पैसा नहीं मिलेगा, तो इसलिए शेयर जरूर कर देना वीडियो को। और जिसने सब्सक्राइब नहीं किया आप सब्सक्राइब कर लो, नीचे आपको बटन दिख रहा होगा। अब गाइस बात कर लेते हैं यहाँ पर प्लेइंग इलेवन के बारे में। स्टोइनिस जॉय क्लार्क ओपनिंग करेंगे, उसके बाद निक लार्किन है और आपके ग्लेन मैक्सवेल है, हिल्टन कार्टराइट है, बियो वेबस्टर है। अब यहाँ पर देखोगे आंद्रे रसेल छठे नंबर पे है, हालांकि इनको कभी भी प्रमोट किया जा सकता है। उसके बाद नाथन कल्टर नाइल है और एडम जाम्पा है, ब्रोडी काउच है, कैस अहमद है। माफ कीजिएगा मैं नाथन कल्टर नाइल थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था, नाथन कल्टर नाइल खेल रहे हैं और इस मैच को भी खेलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे हमारी जो टीम है उसमें कौन कौन से प्लेयर होंगे। मेरी टीम में स्टोइनिस होंगे, मेरी टीम में जॉय क्लार्क और निक लार्किन, इनमें से कोई एक। अभी तक मैं कंफ्यूज हूँ किसको लूं, ठीक है। मैं चाह रहा हूं कि मैं जॉय क्लार्क को लूं क्योंकि ये रेगुलर परफॉर्म नहीं कर रहा है बंदा, एक मैच में स्कोर किया उसके अलावा लगातार फ्लॉप, तो मैं जॉय क्लार्क को लेना चाह रहा हूं, लेकिन फाइनल डिसीजन टॉस के टाइम पर दूंगा आपको। तो इसलिए बोल रहा हूं जिसने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया प्लीज ज्वाइन कर लेना, सब कुछ आपको फ्री में मिल रहा है टेलीग्राम पर, गिवअवेज भी मिलते हैं आपको, Free Tips भी मिलती हैं आपको, फ्री टीम भी मिलती है, सब कुछ, ठीक है। तो ये दो ये प्लेयर मेरा डिसाइडेड है। उसके बाद अभी तक मैंने जॉय क्लार्क को लिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पर ग्लेन मैक्सवेल मेरी टीम में होंगे। और एक चीज आपको बता दूं, हिल्टन की थोड़ी बैटिंग डाउन आती है, लेकिन ये प्लेयर रेगुलर परफॉर्म करता है सिडनी के अगेंस्ट, मैं आपको आगे दिखाऊंगा। और इस ग्राउंड पर हिल्टन का बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है। उसके बाद बीओ को मैं लूंगा नहीं, यहाँ से मैंने एंड रसेल को पिक किया हुआ है। और उसके बाद यहाँ पर नाथन कल्टर नाइल है, नाथन कल्टर नाइल या ब्रॉडी, इनमें से कोई एक।
आप बताइए आप किसको लेना चाहोगे? नाथन कल्टर ये बाय डिफॉल्ट पिक है, इसको सभी लेंगे, तो मैं थोड़ा अलग करने की कोशिश कर रहा हूँ। हालांकि हो सकता है मैं टॉस के टाइम पे नाथन के साथ चले जाऊँ, लेकिन फिलहाल मैंने ब्रॉडी को लिया हुआ है क्योंकि आज मैं थोड़ा अलग करना चाह रहा हूँ मैच में, ठीक है। उसके बाद एडम जंपा मेरी टीम में होंगे, कैस अहमद इनको मैं नहीं लूंगा, हालांकि इन्होंने लास्ट मैच में चार विकेट निकाले थे सिडनी के अगेंस्ट, और पिछला मैच जो खेला था स्टार्स की टीम ने उसमें भी इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया था। तो ये प्लेयर है। अब इसमें से आप जिस प्लेयर को लेना चाहो उसको ले सकते हो। जैसे कि मैंने नाथन के बारे में आपको बोला है, नाथन ने पिछले मैच में विकेट नहीं लिया था, लेकिन ये इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ठीक है। अब ग्रैंड लीग के प्लेयर भी मैं आपको बताते चलता हूँ इस मैच में। आपके निक लार्किन ग्रैंड लीग के बहुत अच्छे प्लेयर होंगे, आपके हिल्टन ग्रैंड लीग के बहुत अच्छे प्लेयर होंगे, और साथ ही साथ आपके ब्रॉडी ग्रैंड लीग के बहुत अच्छे प्लेयर होंगे, क्योंकि इन तीन को बहुत कम लोग लेने वाले हैं। जैसे कल के मैच में आपने देखा पाकिस्तान ब्रैंडन किंग को कोई नहीं ले रहा था, मैंने टीम में लिया। मैथ्यू वेड को सभी लोग ले रहे थे कल बिग बैश लीग में, मैंने ड्रॉप किया, आसानी के साथ सारी लीग विन कर ली। तो एक तरीका होता है, आपको थोड़ा सा रिस्क लेना होता है, लेकिन लॉजिकली, ठीक है, लॉजिकली रिस्क लेना जब भी ले रहा हूँ। मैंने वेड को ड्रॉप किया था बेंड्रॉफ के लिए, क्योंकि बेंड्रॉफ बॉलिंग करेगा तो वेड को आउट करेगा, ये एक लॉजिक था मेरा, ठीक है। तो इसी तरीके से आपने लॉजिकली एक रिस्क लेना होता है, अगर आपका रिस्क काम कर जाता है तो आप आसानी के साथ सारी की सारी लीग जीत लेते हो। अब गाइस यहाँ पर प्लेयर वाइज हम देख लेते हैं परफॉर्मेंस। स्टोइनिस का रिसेंट परफॉर्मेंस अगर आप देखोगे तो ठीक ठाक है, उतना बुरा नहीं है। और यहाँ पर आप देखोगे इस टीम के अगेंस्ट तो पिछले तीन मैचों में लगातार ये बंदा फ्लॉप है, लेकिन उसके पहले रेगुलर परफॉर्म कर रहा था, ठीक है, दो साल पहले रेगुलर परफॉर्म कर रहा था, और इस ग्राउंड पर ये ठीक ठाक कर लेते हैं। अब बात करें जॉय क्लार्क की, तो जॉय क्लार्क कुछ खास कर नहीं पाए, इसी वजह से मैं कंफ्यूज हूँ कि जॉय क्लार्क को लूँ या ना लूँ। हिल्टन हिल्टन का मैंने आपको बोला था कि हिल्टन काफी अच्छा है, इस ग्राउंड पर लगातार नो डाउट इनिंग खेल रहा है। अब इनकी प्रॉब्लम ये है कि डाउन आते हैं बैटिंग में, इस टीम के अगेंस्ट रेगुलर ठीक ठाक परफॉर्म कर रहे हैं, इस सीजन में भी रेगुलर रन बना रहे हैं, ठीक है। तो आप या तो इनको या तो इनको या तो निक लार्किन को, मैं भी थोड़ा सा कंफ्यूज हूं, लेकिन मेरी कंफ्यूजन टॉस के टाइम पे दूर हो जाएगी, ठीक है। फिलहाल मैं जॉय क्लार्क को ले रहा हूं बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से, क्योंकि इनके पास ज्यादा अपॉर्चुनिटी होगी रन बनाने की। ग्लेन मैक्सवेल हर मैच में रेगुलर परफॉर्म कर रहे हैं इस टीम के अगेंस्ट भी, इस ग्राउंड पर भी, ठीक है। अब आगे हम देख लेते हैं यहाँ पर आपका मिडिल ऑर्डर, ठीक है। बीओ को मैं टीम में नहीं लूंगा, अंद्रसेल को आप देख सकते हो पिछले दो मैचों में काफी अच्छा इन्होंने परफॉर्मेंस किया है, हालांकि विकेट अभी तक मिला नहीं है, लेकिन उम्मीद है इस मैच में शायद अच्छा खासे परफॉर्म करे और विकेट भी मिल जाए, क्योंकि ये सिडनी के अगेंस्ट हर मैच में विकेट निकाल रहे हैं रन बना के साथ साथ। इस ग्राउंड पर भी इन्होंने तीन मैचों में दो मैच दो बार विकेट निकाले हैं। अब यहाँ पर नाथन कल्टर पिछले मैच में विकेट नहीं मिला था, लेकिन ये एक बहुत ही गजब के बॉलर हैं और इस ग्राउंड पर तो बहुत ही गजब के साबित हो जाते हैं। तो नाथन कल्टर आपकी टीम में होना चाहिए, शायद मैं भी इनको अपनी टीम में लूंगा। उसके बाद एडम जंपा है, एडम जंपा पिछले तीन मैचों में सिर्फ एक विकेट निकाल पाए हैं। तो इसको देखते हुए आप अगर ये टीम पहले बॉलिंग कराती है, ध्यान देना, अगर मेलबोर्न की टीम पहले बॉलिंग कराती है तो आप नाथन कल्टर के साथ एडम जंपा को ड्रॉप करते हुए एक डेथ ओवर के बॉलर को पिक कर सकते हो। लेकिन अगर ये टीम बाद में बॉलिंग कराएगी, पहले बैटिंग करेगी, तो आप एडम जंपा को टीम में रख लेना। उसके बाद कैस अहमद है, इनका परफॉर्मेंस काफी अच्छा चल रहा है, टी ट्वेंटी ब्लास्ट से हर मैच में विकेट निकाल रहे हैं और इस टीम के अगेंस्ट भी एक ही मैच में चार विकेट निकाल चुके हैं, तो कैश को आप ले सकते हो। उसके बाद आपके क्लिंट है, इनको लूंगा नहीं। निक लार्किन, मैं आपको निक लार्किन का बोल रहा था कि इन्होंने एक ही मैच में परफॉर्म किया है, बावन रन, ठीक है। उसके पहले बीबीएल 2020 में काफी अच्छी परफॉर्मेंस कर रहे थे, लेकिन इस टीम के अगेंस्ट आप देखोगे अड़तीस रन की अगर इनिंग छोड़ दो तो कुछ खास नहीं किया है भाई। ये ग्राउंड पर ये सब भूल जाओ आप जो आउट ऑफ फॉर्म है, ठीक है, ये ग्राउंड का आप ध्यान में दो, क्या ही गजब का खेलते हैं इस ग्राउंड पर निक लार्किन। तो यही कुछ चीजें हैं जो मुझे निक लार्किन जॉय क्लार्क में से चूज नहीं करने दे रही है, ठीक है। टॉस के टाइम पर अगर ये टीम पहले बैटिंग करेगी तो फिर मैं निक लार्किन को ले लूंगा, अगर ये टीम पहले बॉलिंग कराएगी तो फिर शायद मैं जॉय क्लार्क को ले लूंगा। ये चीजें आपको Telegram पर पता चलेंगी। सैम रैनबर्ड ये शायद खेलेंगे नहीं, ब्रॉडी है, ब्रॉडी अच्छा कर रहे हैं इस टूर्नामेंट में, तीन मैचों में पांच विकेट ले चुके हैं और इस टीम के अगेंस्ट भी एक मैच में एक विकेट ले, दो विकेट ले चुके हैं। पीटर नेविल, ये उतनी इनकी बैटिंग आते नहीं है, आप चाहो तो ले लेना, और मैं तो कहूंगा ना ही लेना ज्यादा अच्छा रहेगा। अब गाइस बात करें मेलबोर्न के प्लेयर्स का सिडनी के अगेंस्ट परफॉर्मेंस। स्टोइनिस आठ मैचों में चालीस का एवरेज, बहुत ही गजब का। हालांकि पिछले तीन मैचों में लगातार फ्लॉप है, लेकिन उसके पहले रेगुलर परफॉर्म कर रहे थे। जॉय क्लार्क एक ही मैच खेला, एक ही में फ्लॉप। निक लार्किन आठ मैचों में उन्यासी रन। इस टीम के अगेंस्ट निक लार्किन पूरी तरीके से फ्लॉप होते हैं, सिर्फ तेरह का एवरेज है, लेकिन इस ग्राउंड पर उतना ही अच्छा खेलते हैं। उस बाद मैक्सवेल है, पंद्रह मैचों में चौवालीस का एवरेज, बहुत ही गजब के रन बनाए भाई, पाँच सौ तिहत्तर रन, ग्यारह विकेट भी निकाले हैं। कार्टराइट का आप देखोगे पांच मैचों में एक सौ बयालीस रन ठीक ठाक इन्होंने खेला, पैंतीस का एवरेज है। अब बॉलिंग में देखिए रसेल पांच चार मैचों में छह विकेट सतहत्तर रन। जंपा आठ मैचों में ग्यारह विकेट, बहुत ही अच्छा। कल्टरनाइल चार मैचों में चार विकेट एवरेज। आपके रैनबर्ड दो मैचों में दो विकेट और आपके कैस अहमद एक मैच में चार विकेट, काउच एक मैच में दो विकेट। तो ये है परफॉर्मेंस मेलबोर्न स्टार्स के प्लेयर का सिडनी के अगेंस्ट। अब बात आ गई सिडनी के प्लेयर्स की, तो इनके ओपनर्स होंगे आपके जेम्स विंस, जॉश फिलिप, उसके बाद मैस हेनरिकेस, डैनियल ह्यूजेस है, जॉर्डन सिल्क है, डेल डैन क्रिश्चियन है, उसके बाद आपके टॉम कुरन है, हेडन केयर है, जॉर्डन है, स्टीव ओकीफो और सेन एबॉट। ये इनकी प्लेइंग इलेवन है। अब इसमें से हमारी टीम में कौन कौन से प्लेयर होंगे भाई, मैं जेम्स विंस, जॉश फिलिप और आपके हेनरिकेस तीनों को टीम में रखूंगा टॉप ऑर्डर से। उसके बाद क्योंकि यार डैनियल ह्यूजेस है, एक तो इनकी बैटिंग कभी भी लेट हो जाती है और दूसरा इनका कोई ऐसा परफॉर्मेंस नहीं है जिसकी वजह से आप इनको स्मॉल लीग की टीम में ले सको। ग्रैंड लीग के बहुत गजब के प्लेयर हैं, लेकिन स्मॉल लीग में आपको धोखा देके जा सकते हैं। जॉर्डन सिल्क है, एज ए फिनिशर खेलते हैं, काफी अच्छा हिट करते हैं बॉल को। डैनियल डैन क्रिश्चियन है। आपको एक चीज बता दूं, अगर आप ग्रैंड लीग खेलने वाले प्लेयर हैं तो एक रिस्क आप हमेशा लेना जब जब ये सिडनी की टीम खेलती है, आप हर मैच में डैन क्रिश्चियन को ट्राई करो। एक मैच ऐसा आएगा जिसमें आपको तीन चार विकेट देके जाएंगे और तीन चार विकेट अगर आपको देके चले गए तो आप सोच सकते हो कि डैन क्रिश्चियन को कितने लोग लेते हैं, आप आसानी के साथ ग्रैंड लीग विन कर लोगे। लेकिन लेना हर मैच में आपने डैन क्रिश्चियन को ग्रैंड लीग खेलने वालों, भाई मुझे मत बोल देना स्मॉल लीग खेलने वालों, मैं स्मॉल लीग में बिल्कुल प्रेफर नहीं कर रहा। ग्रैंड लीग जिसमें आप ये उम्मीद करके पैसा लगाते हो या तो पैसा वापस नहीं आए, आए तो ढेर सारा पैसा है। अगर आपको ढेर सारा पैसा चाहिए तो आप डैन क्रिश्चियन को ट्राई करते रहिए। आप दस मैच हारोगे लेकिन एक मैच में ये आपको अच्छा जिता के चले जाएंगे। उसके बाद टॉम कुरन मेरी टीम में होंगे और यहाँ से क्रिस जॉर्डन और स्टीव ऑकीफ है, इनको लेके मैं कंफ्यूज हूँ। क्रिस जॉर्डन ने अभी तक मेलबोर्न के अगेंस्ट एक भी विकेट नहीं निकाला, तीन मैच जीरो विकेट, ठीक है। तो सीन एबॉट और टॉम करन मेरी टीम में होंगे। तीसरे प्लेयर अगर ये टीम पहले बॉलिंग कराती है तो बॉलिंग कराती है तो मैं डेथ ओवर्स के लिए क्रिस जॉर्डन को लूंगा, और अगर पहले बैटिंग करेगी तो फिर मैं स्टीव ऑकीफे को लूंगा। ये सिंपल सी बात है। बाकी अगर कुछ और चेंज होता है माइंड में तो मैं आपको Telegram पर बता दूंगा। अब गाइस बात करें यहाँ पर प्लेयर्स के परफॉर्मेंस के बारे में। जेम्स विंस, जॉश फिलिप, ये दोनों काफी अच्छा कर रहे हैं इस टीम के अगेंस्ट भी, और इस ग्राउंड पर उतना अच्छा नहीं है लेकिन ठीक है, लेकिन रिसेंट फॉर्म काफी अच्छा है जॉश फिलिप का, आप देख सकते हो, और अच्छा खासा कर रहे हैं आपके जेम्स विंस। उसके बाद हेनरिकेज क्या ही गजब का खेल रहे हैं रिसेंट में, क्या ही गजब का खेलते हैं इस टीम के अगेंस्ट और क्या ही गजब का खेलते हैं इस ग्राउंड पर। तो हेनरिकेज आपकी कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी अच्छी चॉइस होंगे। अगर ये बॉलिंग कराते हैं तो फिर सोने पे सुहागा है, हालांकि बॉलिंग कराने के चांसेस कम है। Jordan Silk as a finisher खेलते हैं और इसीलिए आपको ज़्यादातर नॉट आउट दिख रहे हैं। डैनियल क्रिश्चियन कुछ खास कर नहीं पा रहे अभी तक, ना इस टीम के अगेंस्ट, ना इस ग्राउंड पर, और ना ही इस ग्राउंड पर। तो इन्होंने अच्छी खासी इनिंग खेली है, सिर्फ एक मैच में फ्लॉप है, बाकी हर मैच में डैनियल क्रिश्चियन ने स्कोर किया उनचास रन, बत्तीस रन, छप्पन रन, एक विकेट। तो डैनियल क्रिश्चियन को आप रिस्क के तौर पर ले सकते हो। टॉम करन अच्छा कर रहे हैं इस टीम के अगेंस्ट इस ग्राउंड पर और रिसेंट में। हेडन केर अच्छा कर रहे हैं इस सीजन में, तीन मैच में चार विकेट, और इस टीम के अगेंस्ट भी एक मैच में दो विकेट ले चुके हैं। अब उसके बाद बात करें क्रिस जॉर्डन की। क्रिस जॉर्डन पिछले तीन मैचों में दो विकेट और इस टीम के अगेंस्ट तो अभी तक खाता नहीं खुला, तीन मैच जीरो विकेट, इस ग्राउंड पर दो मैचों में दो विकेट। तो इसीलिए मैं थोड़ा कंफ्यूज हूँ, अगर डेथ ओवर के लिए पहले बॉलिंग कराएगी तो ले लूंगा, सेकंड बॉल में नहीं लूंगा, क्योंकि स्टीव ऑकीफे अच्छा कर रहे हैं इस टीम के अगेंस्ट। एक मैच में विकेट ले से बाकी पांच मैचों में दस विकेट ले चुके हैं। इस ग्राउंड पर भी इनको विकेट मिल जाते हैं। उसके बाद सीन अबॉट का आप देखोगे, सीन अबॉट भी उतना ही अच्छा कर रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर पांच मैचों में इन्होंने भी नौ विकेट निकाले हैं और इस ग्राउंड पर तो हर मैच में इन्होंने दो दो विकेट लगभग लिए हैं। उसके बाद जैक्सन बर्ड है, इनके खेलने के चांसेस कम है। अब गाइस आगे हम बात करें बेन ड्वार्शुइस। देखो बेन ड्वार्शुइस, मैं चाहूंगा ये टीम जॉर्डन को ड्रॉप करे, बेन ड्वार्शुइस को लेके आए, एक अलग सी बात है। लेकिन भाई अगर एक प्लेयर एक टीम का अगेंस्ट परफॉर्म नहीं कर रहा है तो आप दूसरे प्लेयर को ट्राई करिए। बेन ड्वार्शुइस इस टीम के अगेंस्ट अच्छा खासा परफॉर्म कर रहे हैं, विकेट निकाल रहे हैं, इस ग्राउंड पर भी विकेट निकाल रहे हैं, तो आप बेन ड्वार्शुइस को ट्राई कर सकते हो। उसके बाद जैक्सन बर्ड है और आपके मिकी एडवर्ड्स हैं, लियोट पॉप है, ये शायद खेलेंगे नहीं। अब आगे हम बात कर लेते हैं सिडनी के प्लेयर्स का मेलबोर्न के अगेंस्ट परफॉर्मेंस। आपके फिलिप नौ मैचों में चौबीस का एवरेज, उतना अच्छा नहीं है लेकिन रिसेंट अच्छा कर रहे हैं। जेम्स विंस आठ मैचों में तेईस रन, तेईस का एवरेज से पिछले दो मैचों में अच्छा किया, बाकी उसके लिए पहले फ्लॉप चल रहे थे, लेकिन हमें रिसेंट का देखना है, रिसेंट में अच्छी फॉर्म में है। हेनरिकेस सोलह मैचों में तीन सौ चौहत्तर रन, छब्बीस का एवरेज, ये भी काफी अच्छा कर रहे हैं। डैनियल ह्यूजेस इस वक्त फ्लॉप चल रहे हैं, लेकिन इन्होंने अच्छा खासा स्कोर किया हुआ है इस टीम के आगे, बारह मैचों में दो सौ तिरपन रन, पच्चीस का एवरेज। जॉर्डन सिल्क ये काफी अच्छा खेल लेते हैं आपके फिनिश करने के लिए, चौदह मैचों में दो सौ छियालीस रन, उनचास का एवरेज, बहुत ही गजब का है। अब बॉलिंग की बात करें तो स्टीव ऑकीफ तेरह मैचों में पंद्रह विकेट, ड्वेर्शिश बारह मैचों में सत्रह विकेट, बहुत ही गजब का होते हैं ड्वेर्शिश, अभी तक खेले नहीं है लेकिन मैं चाहूंगा कि ये खेलें। उसके बाद जॉर्डन तीन मैचों में जीरो विकेट, तो इसलिए बोल रहा हूँ कि भाई जॉर्डन को ड्रॉप करो, ड्वेर्शिश को लेके अबाउट ग्यारह मैचों में तेरह विकेट। तो ये है परफॉर्मेंस सिडनी के प्लेयर्स का मेलबोर्न के अगेंस्ट, इसमें टॉम करन का देख सकते हो पांच मैचों में छह विकेट, तो ये देख सकते हो आप। अब गाइस आगे आपका सेकंड गिवे क्वेश्चन, सब कुछ आपके समझ में आ गया, ठीक है। अब सेकंड गिव क्वेश्चन क्या है कि भाई आज मैन ऑफ द मैच किसको मिलेगा। आपने करना क्या है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और दोनों क्वेश्चंस का ये हैशटैग यूज करते हुए कमेंट सेक्शन में आंसर कर देना है। और भाई कहीं पर भी व्हाट्सएप ग्रुप में हो, फेसबुक पे हो, टेलीग्राम पर हो, कहीं पर भी आपने वीडियो एक बार शेयर कर देना है। अब गाइस बात करें टीम के बारे में, तो ये फिलहाल मैंने माई इलेवन सर्कल की टीम बनाई हुई है। इसमें आप देख सकते हो मैंने जॉश फिलिप और जॉय क्लार्क को विकेट कीपर लिया हुआ है। एक चीज आप नोटिस करेंगे, बैट्समैन मैंने सिर्फ एक लिया हुआ है। ऐसा लग रहा है जैसे ये विकेट कीपर हो, लेकिन माई इलेवन सर्कल पे आप एक बैट्समैन के साथ भी टीम बना सकते हो। यही फायदा है माई इलेवन सर्कल पे खेलने का। जैसे आज आपने देखा होगा कई मैचों में आपको लग रहा था कि यार कुछ प्लेयर को हम फालतू में ले रहे हैं, जैसे पाकिस्तान वेस्ट इंडीज के मैच में मैं नहीं चाहता था कि फखर को मैं टीम में लूं, लेकिन मजबूरी थी कि भाई तीन प्लेयर लेने पड़ते हैं। ऐसी मजबूरी आपको माई इलेवन सर्कल पर नहीं होती है, आप एक बैट्समैन के साथ भी टीम बना सकते हो। हेनरी कैस है, ग्लेन मैक्सवेल है, आंद्रे रसेल और स्टोइनिस को मैंने एज ऑलराउंडर लिया हुआ है। बॉलिंग में टॉम करन, ब्रोडी और उसके बाद सीन एबॉट और एडम जंपा। यहाँ पर ब्रोडी की जगह पर आप नाथन कल्टर को पिक कर सकते हो और एडम जंपा को ले सकते हो अगर ये टीम पहले बैटिंग करती है। लेकिन अगर पहले बॉलिंग कराएगी तो आप ब्रोडी और नाथन कल्टर दोनों को ले सकते हो, एडम जंपा को ड्रॉप करते हुए। जो भी होगा मैं आपको टेलीग्राम पर बता दूंगा। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। अब आप करो क्या, आप डिस्क्रिप्शन में जाओ, टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, आप उस लिंक पर जाकर के फटाफट टेलीग्राम ज्वाइन कर लो। Fantasy Cricket Guru blue tick वाला छह लाख ग्यारह हजार लोगों ने पहले ज्वाइन कर रखा जो रोजाना विन कर रहे हैं, तो आप भी जाओ और ज्वाइन कर लो। अगर लिंक से बाई चांस ज्वाइन ना हो तो आप टेलीग्राम पर सर्च करना at the rate FCGofficial, आपको Fantasy Cricket Guru blue tick वाला चैनल मिल जाएगा, ठीक है, जहां पर मैं रोजाना आपको टॉस के टाइम पर हर मैच की टीम देता हूं। और जिस भाई ने माई इलेवन सर्कल ऐप साइन अप नहीं किया है, आप कमेंट सेक्शन में, डिस्क्रिप्शन में कहीं पर भी जाओ, आपको माई इलेवन सर्कल ऐप का लिंक मिल जाएगा, आप उस लिंक से जाकर साइन अप कर लो, पंद्रह सौ फ्री में लो और लीडर बोर्ड में टॉप करके एक करोड़ रुपए लो। तो मिलते हैं टेलीग्राम पर, बेस्ट ऑफ लक।